कुछ दिनों पहले आरपीएस Heeralal Saini की कुछ वीडियोस वायरल हुई थी, जिसको लेकर राजस्थान सरकार शर्मसार हो गई थी। लेकिन अब Heeralal Saini की मुश्किलें कम होने का नाम ही नहीं ले रही। नमस्कार, आप देख रहे हैं marudhar bulletin और मैं हूं आपके साथ स्फूर्ति सिंह। स्विमिंग पूल में बच्चे के साथ अश्लील हरकतें करने वाले निलंबित आरपीएस Heeralal Saini को अभी जेल में ही रहना होगा। शुक्रवार को पॉक्सो एक्ट में उसे पेश किया गया। छह साल के बच्चे के साथ पूल में बेशर्मी की हदें पार करने वाले Heeralal Saini की कोर्ट ने जमानत याचिका खारिज कर दी है। इस बीच राज्य सरकार ने heeralal और स्विमिंग पूल में साथ दिख रही महिला Constable को नौकरी से बाहर कर दिया। कार्मिक विभाग के इसकी मंजूरी दे दी गई है। इधर कोर्ट ने जमानत खारिज करते हुए कहा कि अभी जांच पूरी नहीं हो सकी, ऐसे में आरोपी को जमानत का लाभ नहीं दिया जा सकता। निलंबित आरपीएस Heeralal Saini का महिला Constable के साथ पूल में अश्लील हरकतें करते हुए वीडियो वायरल हुआ था। इसके बाद दोनों को निलंबित कर दिया गया था। Heeralal Saini के एडवोकेट ने जमानत याचिका पेश की थी। शुक्रवार को जमानत पर सुनवाई हुई। कोर्ट ने कहा कि Heeralal Saini को अभी जमानत नहीं दी जा सकती, अभी पूरे प्रकरण की जांच लंबित है। कोर्ट ने जमानत याचिका को खारिज कर दिया। जमानत खारिज होने पर Heeralal Saini कोर्ट से बाहर निकलते हुए मायूस नजर आ रहे थे। इसके बाद निलंबित आरपीएस Heeralal Saini को जेल भेज दिया गया है। निलंबित आरपीएस Heeralal Saini और महिला Constable के दो वीडियो छह साल के बच्चे के साथ पूल में नहाते हुए सामने आए थे। दोनों बच्चे के साथ भी अश्लील हरकतें करते हुए नजर आए। वीडियो पुष्कर के एक रिसोर्ट में मनाया गया था। ये वीडियो एक महीने पुराना था। महिला के पति ने भी वीडियो देखकर दोनों के खिलाफ शिकायत दर्ज करवाई थी। वीडियो के सामने आते ही डीजीपी ने दोनों को सस्पेंड कर दिया था। वहीं पूरे प्रकरण में छह अन्य पुलिस अधिकारियों पर भी गाज गिरी थी। इस खबर में फिलहाल इतना ही। देश और दुनिया की तमाम खबरों के लिए आप देखते रहिए marudhar bulletin. नमस्कार।